भी जॉन यूनिट्स, जय भट्टाचार्य, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी का बहुत छोटे बजट में, उनको भी बजट नहीं मिला था Serosurvey करने के लिए, जैसे भी तैसे उन्होंने पैसा इकट्ठा करके किया था और उस स्टडी को भी बहुत क्रिटिसाइज किया था इन्होंने, जबकि वो अच्छा, इनसे अच्छा स्टडी था, जैसे सीडीसी का बताया कि कैसा तैसा स्टडी करके बता दिया। और जो इसराइल का स्टडी था वो बहुत ही बड़े पैमाने पर था, लाखों लोगों में किया था। इतना बड़ा तो वैक्सीन ट्रायल भी आज तक नहीं हुआ जितना नहीं Natural Immunity में इसराइल में हुआ। बहुत ही हाई बिग सैंपल में किया, बहुत बड़े एक लाख के ऊपर लोग थे। और यूएसए में भी एक क्लीवलैंड क्लिनिक में किया, उसमें से ही पता चल गया कि सत्ताईस प्रतिशत ज़्यादा इफेक्टिव है वैक्सीन से, ट्वेंटी सेवन टाइम्स मोर, सत्ताईस परसेंट है, twenty seven times more stronger than vaccine. तो इसका मतलब है जिसको नेचुरल इन्फेक्शन हो गया है उसको पच्चीस बूस्टर लग गए, पहला डोज दूसरा डोज हो गया, उसके बाद पच्चीस, जिसको पच्चीस बूस्टर लग गए उसको एक वैक्सीन की भी जरूरत नहीं है। अभी उसको आप बूस्टर फ्री कर दिया है तो ये तो मतलब हम साइड इफेक्ट की बात करना बंद ही कर दिया। हम कहते हैं कि आप कॉस्ट देखो, कितना खर्चा हो रहा है, कितना लॉजिस्टिक्स हो रहा है, और साइड इफेक्ट तो हो ही रहा है। पर्टिकुलरली बच्चों में, उन्होंने उसके भी आंकड़े हैं, बच्चों में एक मिलियन को इन्फेक्शन होता है तो एक आध को किसी का देहांत होता है, और वो भी बच्चा कोई दूसरी बीमारी से ये रहता है, कोई चाइल्डहुड कैंसर होते हैं या हार्मोनल डिसऑर्डर्स होते हैं। और नॉर्मल बच्चे में जीरो मोर्टेलिटी। अभी स्विट्जरलैंड का, एक सिंगापुर का स्टडी है, अभी सिंगापुर का स्टडी पिछले हफ्ते आया है कि कोई भी बच्चा नहीं मरा है और उन्होंने वैक्सीन ट्रायल किया है। बोलता है बच्चे का हॉस्पिटलाइजेशन पूरे एक लाख बच्चों में खाली पांच बच्चे का हॉस्पिटलाइजेशन हुआ था, मैंने पांच बच्चों का ऑक्सीजन की जरूरत पड़ी थी और करीब तीन सौ बच्चों को हॉस्पिटलाइजेशन हुआ था एक लाख बच्चे में सिंगापुर में, और खाली पांच बच्चे को ऑक्सीजन लगा था और कोई भी बच्चा, एक दो बच्चे आईसीयू में थे, कोई भी बच्चे का देहांत नहीं हुआ था। तो ये अभी चाइल्ड वैक्सीनेशन के ऊपर भी स्टडी आ गया है सिंगापुर से। तो इससे
लेकिन लेकिन नरेश नरेश त्रेहान और सरीन और सुरेंद्र सुरेंद्र कुमार जैसे डॉक्टरों ने मोर्चा संभाल लिया है। Monkeypox का एक पेशेंट मिल गया और कहने लगा कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग शुरू कर दीजिए, अभी से कर दीजिए शुरू। सारे एयरलाइंस पे, इस पे, उस पे सरकारी मशीनरी को सजग हो जाना चाहिए, एकदम खड़े हो जाना चाहिए।
अभी देखिए नया Monkeypox को सबसे पहले नाइनटीन फिफ्टी एट में लेबोरेटरी में पाया गया था मंकी में। उसके बाद वो भूल गए थे क्योंकि अफ्रीका में होता है, वो एशियन मंकी था, अफ्रीकन मंकी था, जो भी था, एशियन मंकी था। उसके बाद जब स्मॉल पॉक्स का आखिरी दौर चला था तब हाउस टू हाउस सर्वे में Monkeypox डिटेक्ट हुआ था नाइनटीन सेवेंटी सेवन सेवेंटीज़ में। तो कम से कम आज दो हज़ार बाईस चल रहा है, पचास साल से है हमारे पास Monkeypox. अफ्रीका में हो रहा था, हर साल अफ्रीका में होता है, कुछ नहीं होता है। अफ्रीका में अगर Monkeypox इतना खतरनाक होता तो अफ्रीका में कोई हेल्थ सर्विस नहीं, कुछ नहीं, वहाँ पे तो अभी तक कई आतंक फैल जाना था Monkeypox. और हवाई जहाज कब बना है, राइट ब्रदर्स कब बनाए थे हवाई जहाज, तब से हमारा एयर ट्रैवल चल रहा है। एयर ट्रैवल भी नया नहीं है, Monkeypox भी नया नहीं है। तो अगर Monkeypox तो देखा जाए तो दुनिया के हर देश में फैल गया होगा, अगर फैलना होता तो। अगर फैलना
और 59 में एक मूवी आई थी, 59 में हिंदी मूवी, उसमें जिक्र है कि सिंगापुर से फ्लाइट आ रहा है और उसमें वायरस आ रहा है, वो यहाँ उतरेगा और वायरस फैल जाएगा।
अगर monkey pox
<laughs> ये सब मालूम है इन रिसर्चर को, गेट्स एंड उसके गैंग को।
monkey monkey pox Monkeypox ऐसा है कि माइल्ड बीमारी है। अफ्रीका में जो बच्चे मरते हैं मैलनरिश्ड बच्चे होते हैं, किसी भी कारण से मरते हैं, Monkeypox कर देते हैं। जैसे अभी कोविड में
नहीं, नहीं तो ये बताइए, ये बताइए डॉक्टर बनर्जी कि डॉक्टर त्रेहान जो ये कहता है, खुद कह रहा है, अपने ही स्टेटमेंट को कॉन्ट्राडिक्ट कहता है, कह रहा है कि वो बहुत माइल्ड है, मोर्टेलिटी रेट कुछ भी नहीं है, हॉस्पिटलाइजेशन की भी बहुत कम समस्या है, लेकिन कंटेजियस है, फैल सकता है, कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग शुरू कर देनी चाहिए, एक जो पेशेंट मिला है उसके संपर्क में कौन-कौन आया है सबको पकड़ना चाहिए। मतलब ये हैवॉक बनाने के लिए पूरा तंत्र, और उसके साथ-साथ कह रहा है कि वैक्सीन बेच दें, दवा बेच दें।
हैवक बनाने से देखिए माइल्ड डिजीज के लिए ही आजकल ये वैक्सीन बना रहे हैं। जैसे कोविड में कोई नहीं होता क्योंकि उससे पता नहीं चलेगा वैक्सीन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। Monkeypox भी माइल्ड है तो सबको लगा दो, पता नहीं चलेगा वैक्सीन काम किया कि नहीं किया। और ये तो मास वैक्सीनेशन लगाते कोई कंट्रोल ग्रुप भी नहीं रखते हैं। तो अगर ये डिजीज सीवियर होगा तो ईजिली पता चल जाएगा लोगों को वैक्सीन नहीं काम कर रहा। हालाँकि अभी भी पता चल रहा है कि वैक्सीन काम नहीं कर रहा, पर नहीं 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 डेथ नहीं हो रहा। और डेथ तो ऐसे भी नहीं होता है, पर जो लोग दूसरे बीमारी से मर रहे हैं तब बोलेंगे नहीं वो वैक्सीन नहीं लगाया, तो बोलेंगे वो वैक्सीन नहीं लगाने की वजह से उसको डेथ हुआ, वो नहीं कहेंगे कि उसको चार दूसरी बीमारियां हैं। तो ये तो ऐसे बात है। दूसरी बात है, जैसे शंकर जी का मेरे को एक बात और लगा कि वो भी कुछ अच्छा बात कहते हैं तो कहते हैं कि आप डॉक्टर नहीं हो, पर लोग ये नहीं पूछते हैं कि टेड्रोस भी डॉक्टर नहीं है, जो कि हमारा डब्ल्यू एच ओ का ये बना हुआ है। We is not a doctor. लोगों को मालूम होना चाहिए कि वो भी डॉक्टर नहीं है, बिल गेट्स भी डॉक्टर नहीं है, पर उनके बात पे हर कोई डांस कर रहा है। त्रेहान वेहान जो भी आप बड़े बड़े बात कर रहे हैं वो तो उन, वो उनके चरण छू रहे हैं, जो कि टेड्रोस के चरण छू रहे हैं। और टेड्रोस अफ्रीका से है, वो इथोपिया का है। अगर उसको Monkeypox 50 साल से अफ्रीका में अपने ही देश में हो रहा है तो उसको Monkeypox के बारे में तो सब कुछ मालूम होना चाहिए। वो सो रहा था क्या तब? तब हल्ला क्यों नहीं किया? अभी उसके पास फार्मा फंडिंग है, तब उसको Monkeypox को इमरजेंसी डिक्लेयर किया। पहले ही करना था, अपने देश के बारे में उसने हित के बारे में नहीं सोचा क्या? उनमें भी वही है, जो डॉक्टर जो है ये समाज से ही आते हैं, और डॉक्टर को भी अभी क्या है कि पहले जैसे डॉक्टर का स्वतंत्रता नहीं है, वो बड़े कॉरपोरेट अस्पताल में काम करते हैं, उनके ऊपर काफ़ी प्रेशर रहता है। और यहाँ तक कि मैं कुछ डॉक्टर को जानते भी हूँ जो कि आईसीएमआर में भी काम करते हैं और हमको इनडायरेक्टली बोला है कि भाई हमको बोलने का ये नहीं है, हमको नौकरी करनी है। तो डॉक्टर समझते सब हैं, अगर हवा बदलेगा तब शायद वो भी बदल जाएंगे, पर 90% लोग जैसे डॉक्टर पोहरे ने कहे, जो पत्रकार पोहरे ने जो कहे हैं, 90% लोग हमारे पैसिव होते हैं। भाई देखेंगे और कोई कुछ मुंह तक खाना ले आएंगे तभी चबाएंगे, अपना हाथ से नहीं खाना लेंगे। तो इतना हमारा जो पैसिविटी है। दूसरा विश्वास भी नहीं है, डॉक्टर भी जो है, हमारे जो डॉक्टर है, जो मेडिकल एजुकेशन है, जो डब्ल्यू एच ने लिख दिया उसको गीता समझते हैं, जो टेक्स्ट बुक में लिख दिया है, जो मेडिसिन का जो टॉप टेक्स्ट बुक है हैरिसन, उसका एडिटर कौन है, फौची है, तो फौची ने जो लिख दिया है उसको भगवान समझते हैं। तो क्वेश्चनिंग, जो क्रिटिकल थिंकिंग का हमारा मेडिकल एजुकेशन में क्रिटिकल थिंकिंग है ही नहीं है मेजोरिटी ऑफ डॉक्टर्स का। जो हम जो ऐसे लोग हैं जो बैक बेंच में बैठते थे उनमें थोड़ा सा क्रिटिकल थिंकिंग है, तो अभी भी हम बैक बेंचर्स में ही कहलाएंगे कि हम बैक बेंच से है। और हमारे शायद जो हमारे पढ़े लिखे डॉक्टर है वो कहते होंगे ये तो बैक बेंचर है, ये तो इसको पहले भी
तो the back bencher, back bencher leading us from the front, and I am hoping against hope that the, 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 the side of wind will change, then they will fall in line.
हाँ, तो ये doctor हाँ, हाँ। अभी मैं Medical college में पढ़ाता हूँ, मैं कहता हूँ कि मैं जो बोलता हूँ एग्जाम में नहीं लिखेगा आपको फेल कर देंगे, एग्जाम में वही लिखो जो किताब में लिखा हो, बाद में आप पास हो जाओगे तब आप क्वेश्चन करो। तो डॉक्टर्स तो कई लोग जिंदगी भर क्वेश्चन नहीं करते हैं, क्योंकि जो मेडिकल एजुकेशन सिस्टम, अभी तो 2 साल मेडिकल कॉलेज भी बंद था, तो उन्होंने ना पेशेंट देखे हैं, अभी वो Monkeypox, चिकन पॉक्स को Monkeypox डायग्नोज करेंगे, इतने दूर दूर से पेशेंट देखते हैं, मास्क पहन के बैठे हैं, पेशेंट को कैसे देखेंगे और कैसे मेडिसिन सीखेंगे। तो अभी तो मेरे को लगता है ये जो लॉकडाउन किया, मेडिकल कॉलेज बंद करना, मतलब आपने कल लड़ाई हो जाएगा तो एनडीए बंद कर दोगे, मिलिट्री ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बंद कर दोगे कि लड़ाई हो रहा है। अगर पेंडेमिक सही में हुआ है तो मेडिकल स्टूडेंट्स को तो ट्रेनिंग देना था पेंडेमिक में, और बच्चे जो यंग बच्चे हैं मेडिकल स्टूडेंट्स हैं उनका तो कोई रिस्क स्टार्टिंग से ही पता चल गया था कि उनमें कोई रिस्क नहीं है ज़्यादा मोर्टेलिटी का। तो उनको अगर आप 2 साल बंद कर दिया तो ये भी मेरे को तो एक साजिश लगता है कि उनका एजुकेशन और सुपरफिशियल रह जाए, बाद में जो भी फार्मा लिख के देंगे उसी को प्रिस्क्राइब करेंगे, वैक्सीन बोलेंगे तो उसी को बोलेंगे, वो ऐसे करके मेडिकल एजुकेशन को जो थोड़ा बहुत क्रिटिकल थिंकिंग था वो भी किल कर दिया। अगर 2 साल, चार, साढ़े चार साल का कोर्स होता, 2 साल आपने मेडिकल कॉलेज बंद कर दिया है तो 2 साल में तो ग्रेजुएशन भी नहीं होता, बी ए एम ए भी नहीं होता, घर बैठ के कौन पढ़ सकता है ऑनलाइन जब तक आप पेशेंट नहीं देखोगे, और आपको डर हो जाएगा ना, पेशेंट देखने से डर हो जाएगा कि यार ये
प्रकाश जी, ये, ये, ये तो बहुत गंभीर बात उठा रहे हैं डॉक्टर बनर्जी।
<laughs> बताइए, इनका तो अब, अब ये कह रहे हैं कि क्रिटिकल थिंकिंग तो पहले ही खत्म हो गई, लेकिन ये तो व्यवस्था मूलक सवाल हो गया।
और दूसरा, अभी सरकार को बोलना चाहिए दो साल एक्सटेंड करना चाहिए मेडिकल एजुकेशन। जयप्रकाश नारायण का जब आंदोलन हुआ था बिहार में, दो साल मेडिकल कॉलेज बंद थे तो दो साल बढ़ा दिए थे। नक्सलाइट मूवमेंट हुआ था वेस्ट बंगाल में, दो साल बढ़ा दिए थे। अभी ये दो साल क्यों नहीं बढ़ा रहे हैं? दो साल ढाई साल में डॉक्टर क्यों बना रहे हैं? उनका नॉलेज रहेगा, क्यों बना रहे हैं? इसलिए क्योंकि उनको जो भी फार्मा बोलेगा और सुपरफिशियल नॉलेज रहेगा, उसी हिसाब से चलेंगे। ये मोहरे बन गए डॉक्टर नहीं है, फ्यूचर डॉक्टर्स नहीं मिलेंगे आपको,
क्या है?
ये ये।
मोहरे मिलेंगे। जैसे डॉक्टर को मरीज चाहिए होता है अपना लोन चुकाने के लिए, पॉलिटिशियन को भी इलेक्शन जीतने के लिए वोट चाहिए होता। तो जब इनको पता चलेगा कि आम आदमी समझ रहे हैं तो सबसे पहले नेता चेंज करेगा अपना, और एक बार नेता चेंज करेगा तो सब चेंज कर जाएंगे। जो हवा का रुख चेंज होगा, आम आदमी से ही चेंज होगा, क्योंकि ये आम आदमी को सबसे ज़्यादा सोशल डिस्टेंसिंग कहते हैं हम। जब रिच आदमी रिच हो गए, जैसे आपने एक दो करोड़ ऊपर बोले, मेजोरिटी लोग गरीब हो गए हैं और गरीबी और बढ़ेगी। उनको जब पेट में भूख लगेगा तब उनको समझेगा कि उनके साथ कितना बड़ा धोखा हुआ है। तब जाके नेता जब पता चलेगा कि आम आदमी को समझ आ रहा है, तब जाके ये रवैया बदल सकता है।